नमस्कार, रुआ देखा तानी Bhojpuri news time. हम शंभू सोनकर gorakhpur जनपद में vocal for local textile अ, जौन योजना बा उत्तर प्रदेश सरकार के, जौन घरेलू उत्पाद बा के बाजार में लॉन्च कइल जा। उत्तर प्रदेश के तमाम जनपद में जौन तैयार होके वाली चीज बा ओके यहाँ के स्थानीय मार्केट में रखल जा और प्रदर्शन ओकर लगावल जा। तो आज gorakhpur के Jubilee Inter College के परिसर में एक बृहद प्रदर्शनी लगल बा। रमाशंकर जी का स्वागत करतानी और जानल चाहतानी कि एकर मकसद का बा, हमारे और दर्शक के बताएं।
सबसे पहले हम भोजपुरी न्यूज़ को धन्यवाद देते हैं कि आपने ऐसे महत्वपूर्ण कार्यक्रम में अपनी सहभागिता सुनिश्चित की।
जी। जी।
देश के यशस्वी प्रधानमंत्री भाई narendramodi जी के vocal for local अवधारणा को अवसिंचित करने के लिए प्रदेश के मुख्यमंत्री माननीय yogiadityanath जी महाराज के वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट के तहत रेडीमेड गारमेंट और टेराकोटा जैसे महत्वपूर्ण उत्पाद को मार्केट प्रदान करने के लिए gorakhpur को रेडीमेड गारमेंट का हब बनाने के लिए
हम्म, जी। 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 हम्म, हम्म, जी।
उद्योग विभाग gorakhpur श्री रवि कुमार शर्मा जी के सहायक सहायक आयुक्त के नेतृत्व में उनकी टीम के द्वारा निरंतर प्रयास से आज 10 दिवसीय इस प्रदर्शनी का आयोजन राजकीय जुबली कॉलेज के प्रांगण में हुआ है।
जी। जी। हम्म, हम्म। जैसे ये एक सवाल बनला कि जौन घरेलू उत्पाद तो ठीक है, जौन रेशमी या जौन इस तरह का वस्त्र बनल थोड़ा महंगा हो जाला, कॉस्टली हो जाला, तो यहाँ के लोग के का पहुँच में हुआ पाई?
देखिए, अभी तक हम लोग ये जानते थे कि सामान महंगे होते हैं और ये बहुराष्ट्रीय कंपनियों ने एक माहौल खड़ा किया है सरकार के खिलाफ कि महंगाई बढ़ गई है।
जी। जी। हम्म,
उस महंगाई की बढ़ोतरी या महंगाई कम है, इसको देखने के लिए यदि आप इस प्रदर्शनी में आएंगे तो देखेंगे कि बाजार दर से आधे दर से कम पर यहाँ ब्रांडेड रेडीमेड गारमेंट के कपड़े मिल रहे हैं।
हम्म, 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 जी। जी।
तो ये बहुराष्ट्रीय कंपनियों ने हमेशा इस देश को, इसकी अर्थव्यवस्था को ध्वस्त करने का कुचक्र रचा है, इसको आज माननीय मोदी जी और हमारे पूज्य योगी जी मिल करके उस नकारात्मक संदेश जो देश में फैल रहा है उससे लोगों को उबार करके इस प्रदर्शनी जैसे आयोजन के माध्यम से हमको जागरूकता भी कराना है।
जी। लूटा है। हम्म, जी। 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 जी।
और लोगों को जागरूकता नहीं, हम भाषण नहीं दे रहे हैं, हम प्रत्यक्ष रूप में हमने दो दो सौ रुपये में शर्ट दिया है।
हम्म, जी।
आप कल्पना नहीं कर सकते हैं कि बाजार में सिलाई साढ़े तीन सौ है और दो सौ में, यानी हमारे यहाँ का प्रोडक्ट हमेशा शुरू से ही हमारे यहाँ के कपड़े, चाहे वो रेशम के कपड़े हो, उसका उत्पादन हमारे यहाँ होता है।
बिल्कुल। बिल्कुल। शर्ट मिल जाए, हम्म, जी। जी बिल्कुल। और एक सबसे बड़ी बात बा कि चूंकि ये तो प्रदर्शनी साफ साफ दिखाई देता और अच्छी चीज आपके बाजार में बा, एक संगीत के जो माहौल यहाँ खड़ा के लिए हैं, छोटे छोटे बच्चे डांस के लिए हैं, Vijay Dube Vimal एक अच्छा गायक, आ, यहाँ आ, रेडियो स्टेशन के तमाम आकाशवाणी के कलाकार, दूरदर्शन के कलाकार लोग उपस्थित बा। तो एकर मकसद का बा कि यहाँ संगीत के परोस।
ये vocal for local जो है, इसकी अवधारणा ही यही है कि स्थानीय उत्पाद, स्थानीय उत्पाद में कलाकार भी हमारे आते हैं,
जी। जी। जी जी।
स्थानीय उत्पाद में व्यवसायी भी हमारे आते हैं, तो ये सबका मंच है।
जी। सबका मंच है,
एक ही मंच से सबका साथ, सबका विकास और सबका प्रयास, सबका विश्वास, ये हमारे प्रधानमंत्री जी की अवधारणा है।
सबकी प्रतिभा, सबका प्रतिभा, जी। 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 जी बिल्कुल।
तो वह इस मंच में मूर्त रूप होती दिखाई दे रही है कि हमारे जनपद के ये कलाकार जो यहाँ से लेकर के
बिल्कुल। जी। अपने माटी के सुगंध बिखेरे,
अपने माटी के सुगंध और यहाँ के कल्चर को दुनिया में फैला रहे हैं और विश्व स्तर पर कुइयां के ठंडा पानी, केवल इसके बोल से ही लगता है कि हम वह उस समय चले गए जब कुएं से ठंडा पानी निकाल करके और पीपल के पेड़ के नीचे कुआं हुआ करता था।
फैलाए, बिल्कुल। जी। जी जी। जी। निकलता था। जी। जी।
कितने बड़े
आज वो रचनाकार के मंच पे उतार दिले तो हम उनसे भी बात करब सीधे आपके बात के बाद उनसे।
आज आज तो यह मंच धन्य हो गया और हम धन्यवाद देते हैं देश के यशस्वी प्रधानमंत्री को, हम धन्यवाद देते हैं माननीय मुख्यमंत्री yogiadityanath जी को कि वह अपने gorakhpur की, उत्तर प्रदेश की पीड़ा को समझे और यहाँ के लोगों को रोजगार देने के लिए जो यह गारमेंट हब बनाने का ये संकल्प है, जो उनका सपना है, इसके माध्यम से सर्वाधिक रोजगार का सृजन होगा यहाँ।
जी। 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 हम्म, जी। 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 बिल्कुल। जी बिल्कुल अ, धन्यवाद देत आपसे सीधे हम और लोग से जानल चाहता नहीं क्योंकि अ, vijay dube में बहुत अच्छा गीत आप गौली हैं कुइया के ठंडा पानी, ओकर रचनाकार भी हैं, उनसे भी बात करब।
तो।
तो आपके आज मंच पे का संदेश देनी है मंच से?
ऐसे देनी है कि जौन हमारे अ, चैम्बर ऑफ रेडीमेड गारमेंट के जो अध्यक्ष हमारे रा- ramashankar Shukla ji जौन बात बतौनी वहाँ के कि लोकल फॉर वोकल के जौन प्रधानमंत्री जी के नारा बा, जौन देश में हमनी के नारा ई गुज रहल बा, तो लोकल फॉर वोकल के gorakhpur में एगो इतना सुंदर प्लेटफॉर्म तैयार करके लोकल फॉर वोकल में खाली कपड़े ना आवेला, गायको कलाकार आवेला, गीतकारो आवेला, कि जौन लोकल फॉर वोकल के चलते आज इतना सुंदर मंच से ई सारा चीज़ प्रस्तुत कर रहल बा।
हम्म, हम्म, जी। हम्म, हम्म, जी। हम्म, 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 जी।
तो एकरा खातिर हम बहुत अपना चैम्बर ऑफ रेडीमेड गारमेंट्स के अध्यक्ष ramashankar Shukla ji के हम बहुत बहुत हृदय से वंदन बधाई दिहल चाहतनी।
जी।
साथ में आदरणीय रामदास राव जी बानी गीतकार, जेकर हम गाना यूट्यूब पर भी गौल बानी, बड़ा व्यूअर ओकर बढ़ गइल बने।
जी। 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 हम्म, हम्म।
आ, कुइया के ठंडा पानी पीपल के छाँव रे मंच से भी सुनावे के मौका मिलल तो वहाँ के
तो आज बहुत बहुत सौभाग्य बा सबका कि बहुत बजल ही आ गाहे बगाहे हर कलाकार ये गीत के गावेला, चाहे छोट कलाकार हो चाहे बड़ कलाकार हो। बड़ा आ, अच्छी रचना आप दे गई समाज के माटी के रचना कुइया के ठंडा पानी पीपल के छाँव। लेकिन वो रचना के समकालीन वो रचना के दौर आप देखली, वो रचना के दौर में जौन होत रहे के देखली, वर्तमान के कहाँ देखत?
वर्तमान में है, लेकिन हम ये चाहते थे कि पुरानी धुनें जो हैं, अपनी माटी की धुनें जो हैं वो समाप्त ना हो जाएं, इसलिए उसी धुन को बनाने के लिए हमने इस गीत को लिखा।
जी। जी। जी।
जैसे एक है, हम त बोलौली दुल्हा ठीक दोपहरिया, हाँ, तो उसी उसी धुन पर कुइयाँ के ठंडा पानी पीपल की छाँव रे, और ट्विस्ट करके उसको न मॉडर्न बनाया हमने और वो खूब बजा और सब हर घर के में गाए लोग।
हाँ। हाँ, बहुत बहुत बजा वो हाँ। जी। कहने के मतलब ये बा कि भोजपुरी के जौन स्तर वर्तमान में आज आज तो एक राइटर जौन अमर हो गई, जौन लिख के जे भी लिखलस अच्छी अच्छी गीत, चाहे भिखारी ठाकुर भेले, चाहे आप लोग ए तरह का गीत दिहली, लेकिन आजकल जौन गीत बजत मार्केट में ओकर का कहब?
गीत जो बज रहा है वो भी ठीक है, लेकिन इस अब जो पुरानी चीज़ें हमारी हैं, जो वास्तविकता है, जो माटी की धुन है और जो माटी के जो अपने भाव हैं, वो छिपने ना पाए, उसकी मिठास कहीं नहीं मिलेगी।
जी।
जैसे हमने इस गीत में लिखा है, लागेला प्रीतिया में जिंदगी के दांव रे, तो आजकल तो जो है छोटा छोटी हेन तेन हो रहा है, लेकिन उस समय प्रीति ही प्रधान थी, जिंदगी के साथ जुड़ी हुई थी।
जी। जिंदगी के साथ जुड़ी। यहाँ बहुत अच्छी गायिका सुशीला उपाध्याय जी बाड़ीन आकाशवाणी से, दूरदर्शन से आपको प्रस्तुति होला, लेकिन आज वर्तमान में जौन कल्चर देखते हैं, जौन महिला पहले घर घर महिला गावत रही, हर उत्सव में हर गीत संगीत बजत रहे, लेकिन आज के बेटी तो ये, ये परंपरा के गीत के भूलत जाती। एक आप कहाँ पाते हैं, कहाँ संदेश?
नहीं, जो भूल रहे हैं उनकी गलतफहमी है। अपनी परंपरा को कभी नहीं भूलना चाहिए और पूरी दुनिया को ये बताना चाहिए कि हम विदेशी से बढ़ के हिंदुस्तानी हैं और हम कभी अपनी कल्चर, अपनी परंपरा न भूलें।
जी।
ये हमारी सबसे बड़ी धरोहर है, जिंद बचा के रखें।
इसे बचा के। धन्यवाद तमाम लोग के आप सुन ली लोकल फॉर वोकल के दौरान ये gorakhpur जनपद से और तमाम अच्छे अच्छे कलाकार भी देखे के मिलन, अच्छे अच्छे वस्त्र और अच्छे अच्छे उत्पाद भी आपके यहाँ से मिला था। तो निश्चित तौर पे घरेलू उत्पाद के अपनैला के कारबा, विदेशी सामान का बहिष्कार कैला के कारबा। gorakhpur से कैमरा पर्सन चंदन संगम समूचरण देखत रही Bhojpuri news time.